तो चलिए लॉ जून 2023 का सॉल्यूशन देख लेते हैं। क्विक सॉल्यूशन देखेंगे। देखिए ये एक अच्छा पेपर था क्योंकि क्वेश्चंस ऐसा मतलब लॉ बेस्ड वाला इतना भी हार्ड नहीं था। देखिए लिखना अलग मायने रखता है, ठीक है, लेकिन आप अगर उसको एक अच्छे तरीके से आंसर दे दिए, क्योंकि इतना भी डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं था, I will again से कि बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं था। जैसे देखते हैं इसका क्विक सोल्यूशन, और चिंता मत करिए, डायरेक्ट क्वेश्चन आप अच्छे से कर लेंगे, bcr अच्छे से कर लिए होंगे तो आप पास हो जाएंगे। लॉ में भी थोड़ा बेस थोड़ा बहुत कर लेंगे तो। तो इसमें क्या था कि राधा जो है वो 10 अपने फ्रेंड्स को बुलाई थी अपने बर्थडे पे, ठीक है, और कब, 1 जनवरी की बात है। फिर क्या हुआ कि वो एक ऑर्गेनाइज की थी पार्टी, कहाँ पे, एक रेस्टोरेंट में जो कि जयपुर में था, और वहाँ पे अपने 10 फ्रेंड को इनवाइट की थी। सारे फ्रेंड जो है वो एक्सेप्ट कर लिए इनविटेशन, और बाद में जो है वो आने की मतलब वो, वो लोग दे दिए असेंट कि हाँ मैं आऊँगा। बाद में क्या हुआ कि होटल मैनेजर बोला कि ठीक है आपको मेरे जो है अगर रेस्टोरेंट में पार्टी करना है तो 5000 आप एक नॉन रिफंडेबल अमाउंट दे दीजिए, तो वो जमा भी कर दी। कौन, राधा। बाद में क्या हुआ कि 3 फ्रेंड्स आए ही नहीं, जिस डेट पे आना चाहिए था उसमें 3 फ्रेंड्स नहीं आए, बाकी सारे चले आए। फिर क्या हुआ कि और उन्होंने कुछ बताया भी नहीं था कि वो आएंगे कि नहीं आएंगे। बाद में राधा जो है उसको पता चला वो कि वो नहीं आए हैं, तो इसको प्रॉब्लम हो गया। फिर वो क्या की कि उन लोगों पे केस करना चाहिए, किस चीज़ के लिए, कि मुझे जो लॉस हुआ है पार्टी में उस चीज़ के लिए, जो उसने इन्वाइट की थी 10 अपने फ्रेंड्स को, 3 नहीं आए उसके बर्थडे पार्टी में, इसलिए वो केस कर दी। अब देखिए क्या ये वैलिड है, advice as per the provision of the Indian contract eighteen seventy two. देखिए अगर आप फ्रेंड्स को बर्थडे पे बुला रहे हैं तो ये कोई इन्फोर्सिएबल कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, इसमें कोई लीगल रिलेशन नहीं बन रहा। देखिए आप बर्थडे सेलिब्रेट कर रहे हैं तो एक सोशल एग्रीमेंट की तरह वो है, ऐसा नहीं है कि आप अपने बर्थडे पे किसी को बुला रहे हैं तो एक लीगल इन्विटेशन हो गया, नहीं। तो यहाँ पे कोई लीगल रिलेशन क्रिएट नहीं हो रहा था, इसलिए जो है ये उन लोग पे केस कर रही है, तो इसे कुछ भी क्लेम नहीं हो पाएगा, ठीक है। If the said party has been contributory, अगर 1 ईयर वाला पार्टी था जो कि ऑर्गेनाइज किया तो सोशल एग्रीमेंट है तो इन्फोर्सिएबल नहीं होगा, ठीक है, तो पैसे क्लेम नहीं कर पाएगी। अगला देखिए इसमें बोला है कि एक एबीसी एक लिमिटेड कंपनी है, ठीक है, उसको दिया गया है कितना, 15 करोड़ इक्विटी दिया गया है वोटिंग राइट वाला, और 10 करोड़ कन्वर्टिबल प्रीफरेंस शेयर्स भी दिया गया है, किसमें, एक्स वाई जेड में एबीसी को दिया गया है, ठीक है। तो बोल रहा है कि जिसका टोटल जो है वो 100 करोड़ कैपिटल है, तो बोल रहा है कि क्या whether X Y Z limited would be called as an associate, क्या एक्स वाई जेड एसोसिएट हो जाएगा एबीसी का। तो एक्स वाई जेड का टोटल कैपिटल कितना है, 100 करोड़, उसमें इस ये हेल्ड कितना करता है, तो पहले तो इक्विटी हेल्ड करता है वो 15 करोड़ का, प्लस 10 करोड़ का कन्वर्टिबल प्रीफरेंस शेयर्स का जो है वो हेल्ड करता है, ठीक है। तो एसोसिएट कंपनी, देखिए एसोसिएट कंपनी किसे कहते हैं, जिस कंपनी में किसी और कंपनी का सिग्निफिकेंस कंट्रोल हो। अब सिग्निफिकेंस इन्फ्लुएंस मतलब क्या होता है, सिग्निफिकेंस इन्फ्लुएंस मीन्स कि 20% से ज़्यादा उसका जो है वो वोटिंग राइट हो, मतलब 20% से ज़्यादा कैपिटल हो सिंपली, या फिर डिसीजन मेकिंग में उसका रोल हो। तो अगर 20% कैपिटल को वो हेल्ड करता है 20% से ज़्यादा, तो क्या हो जाएगा, सामने वाला होल्डिंग और ये हो जाएगा एसोसिएट। यानी कि एक्स वाई जेड में अगर ए बी सी कंपनी का 20% से ज़्यादा है तो ए बी सी जो क्या हो जाएगा वो इसका होल्डिंग हो जाएगा और एक्स वाई जेड एसोसिएट हो जाएगा। तो हम लोग देख रहे हैं कि जब 20% की बात कर रहे हैं तो उसमें हम देखते हैं कि पहले तो कि पेड अप कैपिटल का मतलब क्या होता है, जैसे कि 20% पेड अप कैपिटल यानी कि प्रीफरेंस शेयर कैपिटल भी या फिर कन्वर्टिबल प्रीफरेंस कहिए और इक्विटी दोनों को मिलाकर 20%, तो 15 करोड़ और 10 करोड़ कितना हो गया 25 करोड़। तो क्या वो 100 करोड़ में 20% नहीं है? है। तो क्योंकि 20% से ज़्यादा वो यहाँ पे ऑक्यूपाई करके रखा है शेयर्स, किसमें, पेड अप कैपिटल का 20% ऑक्यूपाई करके रखा है ABC limited X Y Z में, तो एबीसी लिमिटेड होल्डिंग हो जाएगा, एक्स वाई जेड क्या हो जाएगा आपका एसोसिएट हो जाएगा। एक्स वाई जेड क्या हो जाएगा एसोसिएट। एसोसिएट क्या होता है कि जिस कंपनी में सामने वाला का जो है वो सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस है, सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस मतलब पेड अप कैपिटल को वो 20% से ज़्यादा कवर करके रखा है। अब 20% से कवर करके रखा है यानी कि 100 करोड़ का 20% वो कवर करके रखना चाहिए उसको। तो 20% जो कवर करेगा उसमें इक्विटी भी आएगा, प्रीफरेंस भी आएगा। प्रीफरेंस कौन सा, कन्वर्टिबल, नॉन कन्वर्टिबल नहीं आता। तो 15 करोड़ ये और 10 करोड़ ये, 25 करोड़, यानी कि जो है वो यहाँ पे जो लिखा हुआ है कि क्या एक्स वाई जेड उसका एसोसिएट है तो है, ठीक है। आगे देखते हैं, भाई साहब एम जो है वो कहते हैं कि मैं अपना कार, स्विफ्ट कार बेचना चाहता हूँ टू मिस्टर बी को, ठीक है। दोनों डिस्कस भी कर लिए लेकिन मिस कर दिए प्राइस को डिस्कस करना। हमें पता है कि प्राइस जो है एक इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट रहता है कोई भी कॉन्ट्रैक्ट में। बाद में क्या होता है कि मिस्टर ए रिफ्यूज कर देते हैं सेल करने के लिए on the ground that the agreement was void being uncertain about the price. तो क्या मिस्टर बी के पास कोई राइट है इस ग्राउंड पे? तो देखिए जब आप कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं तो प्राइस एक इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट फॉर्म कर देता है, इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है। आप इस ग्राउंड पे इग्नोर नहीं कर सकते कॉन्ट्रैक्ट कि प्राइस तो डिसाइड ही नहीं किए थे, ठीक है। तो यहाँ पे जो है कि does mister B have any right, तो उसके पास राइट है, कॉन्ट्रैक्ट जो है इन्फोर्सिएबल है, ठीक है। आप इस ग्राउंड पे किसी को इग्नोर नहीं करवा सकते कि हाँ प्राइस डिस्कस नहीं किए थे, कॉन्ट्रैक्ट है वैलिड है। As per the general stranger to a contract, मतलब लॉ प्रिविटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट का यहाँ पे बात पूछा जिसमें थर्ड पर्सन जो है वो इंगेज नहीं कर सकता। इसका एक्सेप्शन क्या है? एक्सेप्शन ये था मैरिज वाला केस में आ सकता है, फैमिली सेटलमेंट में आ सकता है, बहुत सारे केसेस था, बेलमेंट था और बहुत सारा केसेस था, तो वो सारे केसेस हैं जिसमें जो स्ट्रेंजर भी कॉन्ट्रैक्ट को इन्फोर्स कर सकता है। अगला देखिए एलएलपी का पूछ रहा है लायबिलिटी, डिस्कस the liability जब LLP and its partners in case of fraud. तो देखिए अगर एलएलपी के जो अथॉरिटी दे रखी है अपने पार्टनर्स को, विद इन अथॉरिटी अगर उसने कुछ गलती की है तो पार्टनर भी लायबल है और एलएलपी भी लायबल है। अगर उसने कुछ गलती एलएलपी के अथॉरिटी के बाहर किया है तो वो सिर्फ वो पार्टनर लायबल होगा, बाकी कोई नहीं लायबल होगा। मतलब साफ है कि एलएलपी पार्ट तभी लायबल होगा पूरा जब जो पार्टनर है उसने फ्रॉड किया है within the authority of LLP, यानी एलएलपी जितना पावर दे रखा है उसी पावर के अंदर, मतलब इन कोर्स ऑफ बिजनेस उसने सामने वाले के साथ फ्रॉड किया है तो बिजनेस भी लायबल होगा, यानी कि एलएलपी भी लायबल होगा। और अगर उसने खुद पर्सनली गलती किया है, यानी कि ना कंपनी को कुछ ना एलएलपी को कुछ पता था, और एलएलपी की अथॉरिटी के बाहर अगर उसने कुछ गलती की है तो वो पर्सनली लायबल होगा। तो ये सारे इसमें लिखना था। अगला देखिए, रजिस्ट्रेशन प्रोसीजर लिखना था पार्टनरशिप का। तो पार्टनरशिप का रजिस्ट्रेशन प्रोसीजर क्या है, सिंपल है, आप नेम उठाइए, नेम रजिस्टर करो सभी पार्टनर्स का, वहाँ पे अपना, अ, लिखिए कि प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो कितना है आपका, आपका रिलेशन कैसा है, सब कुछ लेकर सबमिट कीजिए आर ओ सी को। उसके बाद आर ओ सी आपको, अ, जो है वो क्या करेगी, अलॉट करेगा आपका रजिस्ट्रेशन कि हाँ आपको अलाउ हो गया। तो रजिस्ट्रेशन की बात कर रहा था यहाँ पे, रजिस्ट्रेशन प्रोसीजर क्या क्या है, कैसे कैसे नेम ये सब कुछ रिजॉल्व करवाना है, फिर आपका अनलिमिटेड लाइबिलिटी वहाँ पे क्रिएट होगा, उसके बाद आप जो है वो पार्टनर्स जो है वो बिजनेस कर पाएंगे। अब देखिए एक मिस्टर ए थे एम्प्लॉयर, ठीक है, वो अपने एक एम्प्लॉय मिस्टर बी को सेल किए हैं। क्या बोले, मिस्टर ए एक एम्प्लॉयर है, वो कहते हैं अपने एम्प्लॉय बी को कि तुम मुझे एक अपना फ्लैट दे दो less than the market value और मैं इसके लिए तुम्हें प्रमोशन कर दूंगा। देखिए मिस्टर ए साहब एम्प्लॉयर हैं, मतलब वो मालिक हैं, सामने वाला जो एम्प्लॉय है उसके अंडर में काम करता है, वो बोले कि तुम मुझे कम प्राइस में ना अपना यार, अ, तुम, अ, फ्लैट दे दो, ठीक है, मैं तुमको प्रमोशन प्रमोट कर दूंगा। फिर क्या होता है, मिस्टर बी सेल कर दी, ठीक है भाई ले लीजिए, ले लीजिए साहब, आप तो एम्प्लॉयर हैं। फिर बाद में बी ने माइंड चेंज कर, नहीं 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 मैं आपको नहीं बेच करूँगा, और वो केस कर देता है मिस्टर ए पे। तो वैलिडिटी पूछ रहा है कि क्या है। तो देखिए यहाँ पे अनड्यू इन्फ्लुएंस का केस आ गया। जब कोई अपना अथॉरिटी का अपने, अपने मतलब, अ, पोजीशन का इन्फ्लुएंस करके सामने वाले को डिफीट करने की कोशिश करता है, अनड्यू इन्फ्लुएंस का केस है, तो वो वॉइडेबल कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है, सामने वाली पार्टी आप पे केस कर सकती है। तो मिस्टर जो बी केस की है वो सही कर रहे हैं। अगला देखिए, एक मिस्टर एस है, वो प्रॉमिस करते हैं मिस्टर एम को कि मैं जो है तुमको, अ, पिक्चर बना कर दूंगा फॉर ट्वेंटी थाउजेंड, बीस हज़ार दे दो, मैं तुमको पिक्चर बना कर दे दूंगा। फिर बाद में मिस्टर एस भाई साहब मर जाते हैं, यानी कि पिक्चर नहीं बन पाया, अनडन रह गया। फिर can mister M bind legal representative of mister S. अब मिस्टर एम जो है उनको तो पिक्चर चाहिए, तो क्या वो लीगल रिप्रेजेंटेटिव को भी बाइंड कर सकते हो? देखिए लीगल रिप्रेजेंटेटिव को आप बाइंड तभी कर पाएंगे जब कोई पर्सनल स्किल या फिर जो पर्सनली जो जिसको परफॉर्म करना चाहिए था वो परफॉर्मेंस इसके द्वारा भी किया जा सकता है। मतलब जब तक मान लीजिए कि जिससे आपने प्रॉमिस किया है, सामने वाला जो परफॉर्म करना है, ठीक है, जो प्रोमिसर है, उसका अगर कुछ पर्सनल स्किल था, मतलब अगर वो वही सिर्फ पेंट कर सकता था, तब आप लाइबल नहीं कर सकते उसके लीगल रिप्रेजेंटेटिव को, नहीं लाइबल कर सकते इनकेस। अब मैं हूँ, ठीक है, अब मेरा एक लीगल रिप्रेजेंटेटिव, लीगल रिप्रेजेंटेटिव है, आप आए मुझसे कॉन्टैक्ट किए, अब मैं ही सिर्फ पेंट बना सकता था, उसको पेंट बनाना ही नहीं आता, तो क्या मैं मर जाऊंगा तो क्या आप उससे ज़बरदस्ती करवाएंगे? नहीं करवा सकते। तो यहाँ पे केस लिखना था कि जब तक पर्सनल स्किल और ये सब इन्वॉल्व है तब तक जो है वो लीगल रिप्रेजेंटेटिव लायबल नहीं होगा, ठीक है। Suppose mister S had promise to deliver some photograph to mister M. अब यहाँ पे डिलीवर की सिर्फ बात किया है, against payment of ten thousand but he dies. तो यहाँ पर जो है, यहाँ पे पर्सनल स्किल की बात नहीं, तो यहाँ पे जो है वो लीगल रिप्रेजेंटेटिव उसको दे सकता था। मतलब साफ है कि लीगल रिप्रेजेंटेटिव तब परफॉर्म नहीं करेगा जब तक जो एक्चुअल परफॉर्मेंस है वो सिर्फ प्रोमिसर के द्वारा ही परफॉर्म किया जा सकता था, मतलब उसी के पर्सनल स्किल पे किया जा सकता था। अगर उसको पेंट करने आता था, उसके लीगल रिप्रेजेंटेटिव को पेंट नहीं करने आता, तो वो जो है वही लायबल रहेगा और उसका लीगल रिप्रेजेंटेटिव को आप नहीं कर सकते, अब वो मर गया तो तुम पेंट कर कर दो। दूसरा कैसा है कि सिर्फ फोटो ट्रांसफर करने की बात करें तो फोटो ट्रांसफर वो भी कर सकता था, ये भी कर सकता है, तो लीगल रिप्रेजेंटेटिव वहाँ पे कर सकता है। आगे देखिए, Describe the rights of buyer against the seller in case of breach of contract. Buyer के पास क्या क्या राइट्स है? पहला तो है कि वो स्यू कर सकता है, किस चीज़ के लिए, कि उसका जो है वो कॉन्ट्रैक्ट ब्रीच हुआ है। दूसरा, वो विंडिक्टिव डैमेजेस कर सकता है अगर उसको एक्चुअली में उसको डैमेजेस हुई है तो। बाद में वो जो है सेलर के और भी जो चार्जेस के लिए या फिर लेट हुआ है उस चीज़ के लिए क्लेम कर सकते हो। तो बहुत बहुत सारे चार्जेस हैं जो एक बायर सेलर से ले सकता है। तो क्या क्या ले सकता है? तो वो केस कर सकता है पहली चीज़, दूसरा डैमेजेस क्लेम करेगा, विंडिक्टिव डैमेजेस क्लेम कर सकता है, और जो भी कॉन्ट्रैक्ट में हो सकता है कि वो टर्म लिखा हो कि ब्रीच करने पर ये इतना आपको कंपेंसेट करना पड़ेगा बायर को, तो वो भी वो ले सकता है। अगला देखिए, पी क्यू आर एक पार्टनरशिप फर्म है, आर जो है भाई साहब उसमें से रिटायर हो चुके हैं और वो कोई नोटिस नहीं दिए हुए हैं। अच्छा, यानी कि आर अभी भी उसको पार्टनर की तरह ही बाद में ट्रीट कर, ट्रीट करेंगे लोग। आगे देखिए, पी जो है वो अप्रोच करता है किसी एस को, इलेक्ट्रॉनिक ट्रेडर है बेचारा, और उसे 25 फैन खरीदना चाहता है अपने बिजनेस के लिए, यानी कि अगर कुछ भी गलती हुई तो बिजनेस भी लायबल होगा। पी ने एक इंट्रोड्यूस किया ई को कि ये भी पार्टनर है, तो मुझे 25 फैन दो, और ई जो कि एम्प्लॉय था उसको भी वो पार्टनर बता दिया पी। पी तो खुद पार्टनर था ही, साथ में उसने एक ई को लेकर गया एस के दुकान पर, बोला कि ई भी पार्टनर है, तो ई अगर चुपचाप रह गया तो ई भी नॉमिनल पार्टनर माना जाएगा, ठीक है। S believing E and R as a partner. अब क्या हुआ कि आर जो रिटायर था उसको भी ये पार्टनर समझ लिया बेचारा, क्योंकि पब्लिक नोटिस दिया नहीं गया था रिटायरमेंट के आर का, और ई जो कि नॉमिनल पार्टनर बन चुका है, चुपचाप था तो, और ये सब सोचकर वो जो है यानी कि गुड फेथ में वो दे दिया, 25 फैन दे दिया। फिर एस इसको पेमेंट नहीं मिला और वो बाद में क्या कर देता है, केस कर देता है। तो क्या advice S from whom he can recover the payment. देखिए किस किस से रिकवर कर सकता है, तो वो रिकवर कर सकता है सभी से, ई से भी रिकवर कर पाएगा। क्यों? क्योंकि ई को जब एज ए पार्टनर इंट्रोड्यूस किया गया तो वो भी नॉमिनल पार्टनर हो गया था, नॉमिनल पार्टनर भी रिस्पॉन्सिबल होते हैं, सभी से रिकवर कर लेगा वो। आगे देखिए, ऑक्शन ऑफ सेल यहाँ पे हुआ है 7 तारीख को, by a fall of hammer in favour of highest bidder X. एक एक्स थे जिसने ज़्यादा पैसे बोली लगाई और उनको वो मिल गया। The payment on auction price was made on 8 मार्च को पेमेंट भी मिल गया। डिलीवरी ऑफ गुड्स फॉलोड बाद में डिलीवर किया गया उस गुड्स। तो कह रहा है कि कब सेल कंप्लीट होता है ऑक्शन के द्वारा। तो देखिए ऑक्शन के सेल तभी कंप्लीट होता है, फॉल ऑफ हैमर हो गया, बाद में कोई टर्म बचा नहीं, सामने वाला ऑक्शनियर जो है उसने अनाउंस कर दिया कि हाँ ये सेल हो गया, तो इस तरीके से सेल ऑफ ऑक्शन कंप्लीट हो जाता है। आगे देखिए, certain goods were sold by sample by J to K. J ने के को सेल किया सैंपल से, ठीक है, ओके, यानी कि सैंपल से अगर वो सेल किया है तो के को सही आइटम मिला है, ठीक। Who in turn sold the same goods by sample to L.
अब के ने एल को सेल कर दिया, जे ने के को, के ने एल को, and L by sample and the same was sold to M, but M found that goods were not according to the sample and rejected the goods and gave notice to L. ठीक है, आगे देखते हैं कि एल स्यू कर दिया के को, के स्यू कर दिया जे को, can M reject the goods, advise the K and L as per the provisions. देखिए जे ने सामान बेचा किसको, के को, तो के को अगर वो सैंपल से बेचा था सामान तो के को देख लेना चाहिए था कि हाँ मैच करा कि नहीं। अगर उसने देखा या फिर नहीं देखा और उसने सामने वाले को बेच दिया, मतलब उसने एक्सेप्ट कर लिया, बायर ने एक्सेप्ट ही कर लिया ना, तो के तो अब जो है वो अगर कुछ भी गलती होगा तो के जो है वो लायबल हो जाएगा। अब देखिए आगे क्या हुआ कि के एल को बेच दिया और एल भी चेक नहीं किया और एम को बेच दिया, और चेक किसने किया, एम ने। तो एम क्या करेगा, एम रिजेक्ट कर सकता है। क्यों? क्योंकि इसने गुड्स को फाइंड किया और गुड्स एज पर टर्म नहीं है। वहीं पे के और एल जो है ये गुड्स को जो है वो रिजेक्ट नहीं कर सकते, यानी कि एक ये जो जे है वो रिस्पॉन्सिबल नहीं रहेगा। क्यों? क्योंकि एज पर सैंपल उसने प्रोवाइड किया था और अगर वो सैंपल से मैच नहीं कर रहा था तो जे जो के था, के का रिस्पॉन्सिबिलिटी था वो कि वो जे से पूछता कि हाँ आपका सामान सही नहीं है। वैसे ही एल का भी रिस्पॉन्सिबिलिटी था कि वो के से पूछता, लेकिन दोनों पूछे नहीं है, दोनों सीधे सैंपल से लिए सामने वाले को खरीदे, सैंपल से लिए सामने वाले को खरीदे। तो जिसने उस चीज़ को पकड़ा, एम ने पकड़ा, तो एम जो है वो रिटर्न कर पाएगा और के और एल गए। आगे देखिए कॉर्पोरेट वेल थ्योरी की बात कर रहा है कि कब कब लिफ्ट हो जाएगा। तो देखिए जब आप पहले केस कि जब आपने कुछ फ्रॉड करने के लिए जो है वो कंपनी आप किसी लॉ को डिफीट करने के लिए चला रहे हैं, तब किसी फॉरेन जो है वो आ, क्या कहते हैं टैक्स को इन्वेज कर, करने की कोशिश कर रहे हैं, सब्सिडरी फॉर्म कर रहे हैं ताकि आपका जो है वो टैक्स कम लगे, तो जब भी आप इलीगल चीज़ों में इन्वॉल्व होते हैं तो कॉर्पोरेट वेल थ्योरी जो है वो ख़त्म हो जाती है और आप कंपनी भी लायबल हो जाती है, आप भी लायबल हो जाते हैं। अब हो रहा है कि वॉइड कॉन्ट्रैक्ट और वॉइडेबल कॉन्ट्रैक्ट में क्या डिफरेंस है। देखिए वॉइडेबल कॉन्ट्रैक्ट मतलब वैसे कॉन्ट्रैक्ट जो कि एक पार्टी के बिहाफ पे वो वॉइडेबल होते हैं, मतलब एक पार्टी चाहे तो उसको ख़त्म कर सकती है, नहीं तो एक पार्टी चाहे तो उसको चला भी सकती है। वॉइड कॉन्ट्रैक्ट कहते हैं कि स्टार्टिंग से ही इलीगल होती है, अनइनफोर्सेबल होता है, इसे चला नहीं सकते। लेकिन यहाँ पे एक ऑप्शन होता है कि उसको चलाया जा सकता है। जैसे अनड्यू इन्फ्लुएंस में क्या था कि एक पार्टी जो है सामने वाले को केस कर सकती थी, ठीक है, मास्टर ये सब वाला केस था, तो सामने वाले पार्टी केस भी कर सकती थी, नहीं भी कर सकती थी, करेगी तो अच्छी बात, नहीं करेगी तो कोई दिक्कत नहीं है, फोर्सेबल हो जाएगा। लेकिन वॉइड कॉन्ट्रैक्ट मतलब स्टार्टिंग से ही खत्म है, इनिशियली वॉइड होता है, इसको जो है वो इन्फोर्सेबल नहीं होगा और दोनों पार्टी जो है वो परफॉर्म नहीं कर पाएंगे इसमें, ये केसेस होते हैं। अब हो रहा है कि what are the rights of partners with respect to the conduct of business, क्या क्या राइट्स हैं उनके, राइट्स हैं वो प्रॉफिट शेयरिंग लेंगे, और क्या राइट्स है, अगर कुछ लाइबिलिटी वाला केस आती है तो सभी इक्वली लाइबल होंगे, उनका लाइबिलिटी जो है वो अनलिमिटेड होती है, वो जो है वो गुडविल अपने बिहाफ पे डिस्कस करके सेट कर सकते हैं, उनके पास ये भी राइट है कि मेजोरिटी में मिलकर एक किसी एक को बाहर भी निकाल सकते हैं, तो ये सारे जो है वो राइट्स हैं। आगे देखिए लास्ट क्वेश्चन है कि एबीसी लिमिटेड एक रजिस्टर्ड कंपनी है, ठीक है, जिसका पेड अप शेयर कैपिटल पैंतीस लाख है, टर्नओवर दो पॉइंट पाँच करोड़ है, ओके। तो बताइए कि क्या ये स्टेटअप ऑफ स्मॉल कंपनी के अंदर आती है?
देखिए स्मॉल कंपनी में नया जो अमेंडमेंट आया था उसमें कहा था कि चार करोड़ जो है उसका कैपिटल होनी चाहिए, अगर वो है चार कैपिटल से, चार करोड़ से नीचे, और टर्नओवर चालीस करोड़ से नीचे है तो वो स्मॉल कंपनी है, यानी कि ये स्मॉल कंपनी है। तो यहाँ पे डिफाइन कर देना था कि as per the provision of the company act, a small company means a company which has the paid up share capital of less than four crore and turnover less than forty crore. तो इसे क्या कह देंगे हम, स्मॉल कंपनी, यानी कि स्मॉल कंपनी है। तो ये था ओवरऑल टोटल क्विक सॉल्यूशन, ठीक है। और मेरा मानना है कि ये रिलेटिवली पिछली अगर आप जो अटेम्प्ट में आया था लॉ का पेपर, उससे थोड़ा सा ईजी, मतलब कंपेयर करने में आसान था, ठीक है। अगले पेपर में अगर यहाँ पे आपने गलती भी की है तो याद रखिए, हो सकता है इसमें आपसे गलती हो जाए या फिर किसी में आपने गलत आंसर दे दिया, लेकिन डायरेक्ट जो, जो क्वेश्चंस थे उसमें आपको बहुत मार्क्स मिलने के चांसेस थे। जैसे देखिए डायरेक्ट क्वेश्चन मैं आपको दिखा देता हूँ। स्ट्रेंजर टू कॉन्ट्रैक्ट सात नंबर का था कि लॉ प्रिविटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट क्या कहता है कि तीसरा आदमी नहीं आ सकता, लेकिन तीसरा आदमी आ सकता है, बेलमेंट में आ सकता है, फैमिली सेटलमेंट में आ सकता था, मैरिज वाले केसेस में आ सकता था, तो ये सब लिख देते तो सेवन मार्क्स का ये हो जाता। अगला एलएलपी वाला था तो ये पाँच नंबर का था, तो सात पाँच बारह नंबर का डायरेक्ट क्वेश्चन। अगर एक दो मार्क्स यहाँ पे भी अगर आप छोड़ दिए हैं, मतलब पूरा पाँच पॉइंट नहीं लिखे तो चार तीन मिल जाएगा, यहाँ पे भी सात पॉइंट नहीं लिखे तो छः पाँच तो मिल जाएगा, तो सात पाँच बारह ये डायरेक्ट क्वेश्चन हो गया। बारह छः अट्ठारह ये भी डायरेक्ट क्वेश्चन है। और देखिए अट्ठारह छः चौबीस ये भी डायरेक्ट क्वेश्चन है। और देखिए चौबीस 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 छः तीस ये भी डायरेक्ट क्वेश्चन है। तीस पाँच पैंतीस ये भी डायरेक्ट क्वेश्चन है। पैंतीस और चार उनचालीस, यानी कि फोर्टी मार्क्स का तो सीधा डायरेक्ट क्वेश्चन थे। तो मैं पहले ही बोला था आपको कि अगर आपने डायरेक्ट क्वेश्चन पे अच्छे से पकड़ कर ली तो आप पास हो जाएगा। बीसीआर तो पूरा फोर्टी मार्क्स का था ही। तो यहाँ पे अगर डायरेक्ट क्वेश्चन का देखें, मान लीजिए यहाँ पे राइट्स पार्टनर पूछ रहा था, अगर आपने पूरा नहीं लिखा, थोड़ा बहुत गलत भी कर दिया, तो मान लीजिए तीन मार्क्स यहाँ, यहाँ पे वाइड वाइडेबल का डिफरेंस लिखना था, पाँच पाँच नहीं लिखे तो चार नंबर अगर यहाँ तो चार तीन सात, ऐसे ऐसे कर करके यहाँ पे छः में से चार भी अगर आप एक्सपेक्ट करेंगे तो ऐसे ऐसे करके डायरेक्ट क्वेश्चन जो है वो आपको थर्टी मार्क्स तक लेकर जा सकता था। तो लॉ में जो है इस बार रिलेटिवली आसान था, आप इजीली पास हो जाएंगे क्योंकि bcr भी है। खैर इसी के साथ ख़त्म करते हैं।